हे चिर महान, हे चिर महान, हे चिर महान, हे चिर महान, यह स्वर्ण रश्मि छू श्वेत भाल, बरसा जाती रंगीन हास, शैली बनता है इंद्रधनुष, परिमल मल जाता है बतास पर, रागहीन तू हिम निधान है, चिर महान है, चिर महान है, चिर महान है, चिर महान। हे चिर महान। प्रस्तुत काव्य पंक्तियां आधुनिक युग की मीरा महादेवी वर्मा की हिमालय से नामक कविता से उद्धृत की गई हैं। यह कविता हमारी पाठ्य पुस्तक काव्य खंड के अंतर्गत काव्य संग्रह सांध्यगीत से संकलित की गई है। यानी महादेवी वर्मा लेखिका, हिमालय से कविता का शीर्षक, सांध्यगीत इनकी कृति है जहां से ये ली गई है। हे चिरमहान। स्वागत है आप सभी का Gyansindhu Coaching Classes में। आइए पढ़ते हैं इस कविता को, इसकी व्याख्या को और इसकी तमाम तमाम मीनिंग्स को पढ़ते हैं, इसके प्रश्नों को भी जानते हैं। चिर महान, अब आप कहेंगे सर चिर मीन्स क्या होता है? चिर माने होता है सदैव से, चिर माने सदैव से महान। देखिए अभी आपको टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है, नोटिफिकेशन वहीं पर सारे आते रहते हैं। अबाउट सेक्शन में लिंक है, और अगर आपको टेलीग्राम का लिंक नहीं मिलता है तो आप हमसे व्हाट्सएप पर भी मांग सकते हैं, अबाउट सेक्शन में उसका भी लिंक है। ठीक है, शिवा और विशाल, पुष्पेंद्र, आदेश, सभी का स्वागत है। चलिए, तो चिर माने होता है सदैव, ठीक है, ठीक। तो हे चिर महान, हे सदियों से महान हिमालय, हे हिमालय तुम सदियों से महान हो, हे चिर महान, हे हिमालय तुम तो चिरकाल से महान हो, सदियों से महान हो। यह स्वर्ण रश्मि छू श्वेत भाल, श्वेत माने होता है सफेद, भाल माने होता है मस्तक, छू माने स्पर्श करके, स्वर्ण रश्मि। अब आप कहेंगे कि स्वर्ण रश्मि मीन्स क्या होता है? स्वर्ण माने होता है सुनहली, रश्मि माने होता है किरणें। सूर्य की सुनहली किरणें, स्वर्ण स्वर्ण रश्मियां, सूर्य की स्वर्ण रश्मियां, छू माने छू करके, श्वेत माने सफेद, भाल माने मस्तक को। हिमालय के सफेद मस्तक को कौन, देखिए यहीं से एक प्रश्न बन जाएगा कि हिमालय के श्वेत मस्तक को कौन छू छू जाता है? तो हिमालय के श्वेत मस्तक को स्वर्ण रश्मियां अर्थात सूर्य की सुनहली किरणें छू जाती हैं।
तो हिमालय का भाल कैसा है? सफेद है। बरसा जाती रंगीन हास, और हिमालय की जो स्वर्ण रश्मियां हिमालय को स्पर्श करके किसकी वर्षा करती हैं? तो रंगीन हास की वर्षा करती हैं। तो ये है, देखिए इस बार आपको संदर्भ प्रसंग व्याख्या तो आनी चाहिए, साथ में इससे बनने वाले प्रश्नों को भी आपको समझना है। मैं अलग से एक वीडियो की सीरीज चलाऊंगा जिसमें आपको सारे काव्यखंड के पद्यांश आधारित प्रश्नोत्तर मिलेंगे, ठीक है, जैसा सूरदास को हमने पढ़ाया था। तो हे चिर महान, हे सदियों से महान, हे हिमालय, आप तो सदैव से महान हो। ये स्वर्ण रश्मि, ये जो स्वर्ण रश्मियां हैं, ये जो सूर्य की सुनहली किरणें हैं, वो ये आपके श्वेत भाल, आपके सफेद मस्तक को कल्पना करो, ये क्या है? ये हिमालय है और यहाँ पर इसकी चोटियों पर सफेद बर्फ है, बर्फ की चादर लिपटी हुई है। तो अब यहाँ पर सूर्य की किरणें जो हैं आती हैं, तो जब सूर्य की किरणें इसके बर्फ के, इसके श्वेत बर्फ से स्पर्श होती हैं तो क्या होता है? हैं? बरसा जाती रंगीन हास। तो सूर्य की सुनहली किरणें आपके मस्तक का स्पर्श करके रंगीन हास अर्थात एक रंगीन हंसी की वर्षा कर जाती हैं, अर्थात वे प्रसन्न हो जाती हैं। सुनहली किरणें ऐसा लगता है कि हंसने लगती हैं और उसकी रंगीन हंसी चारों ओर बिखर जाती है। इसलिए इसलिए ऐसा प्रतीत होता है मानो सूर्य की सुनहरी किरणें आपके भाल को, आपके सफेद मस्तक को छू करके रंगीन हास की वर्षा करती हैं। सेली मीन्स होता है पगड़ी, ध्यान रखिएगा मीनिंग्स का। सेली मीन्स होता है पगड़ी, देखो शेयर करो भाई, ऐसे नहीं बनेगा। सेली का मतलब होता है पगड़ी, तो ये हिमालय है और जब इंद्रधनुष खोता है तो इसकी हिमालय की इंद्रधनुष क्या बनता है? पगड़ी। तो सेली बनता है इंद्रधनुष, सेली मीन्स होता है पगड़ी, तो इंद्रधनुष जो है वो आपकी पगड़ी बन जाता है। उस समय ऐसा प्रतीत होता है मानो चारों ओर क्या हो रहा है, हंसी बिखरी हुई। ऐसे में क्या प्रतीत होता है कि रंग बिरंगा इंद्रधनुष ऐसा लगता है जैसे तुम्हारे सिर पर पगड़ी बांध दी गई हो। क्या वर्णन है। परिमल मल जाता है बतास। परिमल माने क्या होता है? परिमल मीन्स होता है सुगंध, सुगंध, ठीक है। बतास मीन्स होता है वायु, तो यहां परिमल मीन्स होता है सुगंध, याद रखिए, और बतास मीन्स होता है वायु। पेंसिल लीजिए, अपनी बुक में लिख लीजिए। सेली बनता है इंद्रधनुष। इंद्रधनुष मानो ऐसा प्रतीत होता है कि तुम्हारे चारों तरफ बनकर के तुम्हारी पगड़ी हो। परिमल माने सुगंध, मलमल मल जाता है बतास, बतास मीन्स होता है वायु, और तुम्हारे और क्या होता है, तुम्हारा जो शरीर है, ठीक है, तुम्हारे शरीर में, या जो यूं कहे कि शीतल हवा तुम्हारे अंग अंग में सुगंधित पदार्थों का लेपन कर देती है। परिमल माने होता है सुगंधित पदार्थ, मल जाता है यानी कि लेपित कर जाता है, लगा जाता है तुम्हारे शरीर में। बतास माने वायु, और जब वायु चलती है तो हे महान हिमालय तुम्हारे शरीर में सुगंधित सुगंधित लेप लगा जाता है। पर रागहीन तू हिमनिधान। वाह, हिमनिधान का मतलब भी यहां पर क्या है? हिमनिधान का मतलब होता है बर्फ का भंडार, अर्थात बर्फ का राजा श्वेत हिमालय। हे हिमालय, किंतु हे हिमालय, हिमनिधान मतलब हे हिमालय, पर रागहीन, परंतु हे हिमालय तू एकदम रागहीन रहता है, अर्थात तुम फिर भी बैरागी के समान उदासीन रहते हो। चाहे तुम्हारी तुम्हारे ऊपर कोई हार चढ़ाए, चाहे तुम्हारी पगड़ी इंद्रधनुष बन जाए, चाहे सारे चारों ओर से परफ्यूम परफ्यूम ला करके हवा तुम्हारे शरीर में परफ्यूम का स्प्रे कर दे, लेकिन तुम तो रागहीन हो यार हिमालय, हैं हिमालय, हे हिमनिधान, हे महापुरुष हिमालय, तुम रागहीन हो, तुम बैरागी हो, तुम तुम पर इसका कोई फर्क नहीं पड़ता। इतना बात समझ में आया? अच्छा, इसमें हम बताते हैं तो श्रृंगार रस है, ठीक है। अगर आपसे पूछ ले कौन सा रस है तो श्रृंगार रस है। और यहां से अब प्रश्न क्या बन सकते हैं, देखिएगा, आपसे प्रश्न पूछेगा कि हिमालय की पगड़ी कौन बन जाता है, तो इंद्रधनुष। परिमल कौन, अर्थात सुगंधित सुगंधी कौन मल जाता है, तो बतास यानी कि वायु सुगंधी मल जाता है। और फिर भी रागहीन कौन रहता है, तो हिमनिधान यानी कि हिमालय। अब यहां पर श्रृंगार रस है क्योंकि हिमालय की सुंदरता का वर्णन है। श्रृंगार रस के साथ साथ जो छंद है वो मुक्त है, कोई छंद नहीं है। रस शांत भी यहां पर है, गुण माधुर्य है, अलंकार तो उपमा और उत्प्रेक्षा दो अलंकार यहां पर हैं, ठीक है। फिर कहती हैं, नभ में गर्वित झुकता न शीस पर अंक लिए है दीन छार, मन गल जाता न त विश्व देख तन सह लेता है कुलिश भार, कितने मृदु कितने कठिन प्राण हे चिर महान हे चिर महान हे चिर महान हे चिर महान हे चिर। फिर क्या कहती हैं महादेवी वर्मा जी?
देखिए भाई साहब, आप लोग शेयर नहीं किए हैं, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। तो नभ में गर्वित झुकता न शीश पर अंक लिए है दीन छार। अब महादेवी वर्मा कहती हैं कि नभ में गर्वित अर्थात गर्वित का मतलब क्या होता है? नभ में गर्वित, नभ में गर्वित अर्थात आकाश में गर्वित माने गर्व से खड़े हुए हो आप, आकाश में गर्व से सिर ताने खड़े हुए हो, आपका सिर झुकता नहीं है। शीश माने सिर, ठीक है, गर्वित माने गर्व से युक्त, आपका गर्व से युक्त शीश आकाश मंडल में सीधा तना खड़ा हुआ है, कभी झुकता नहीं है। परंतु, पर लेकिन अंक माने गोद, अंक माने गोद में लिए है दीन छार, परंतु हे हिमालय आप अपनी गोदी में दीन, दीन मतलब होता है मामूली, तुच्छ, छार माने होता है मिट्टी, परंतु अपनी गोद में तुमने मिट्टी को, तुच्छ मिट्टी को क्या किया है, सहारा दिया है, दीनहीन मिट्टी को भी अपनी गोद में लिए हुए हो। मन गल जाता नत विश्व देख, तुम्हारा मन हे हिमालय, हिमालय को यहाँ पर एक समाधिस्थ योगी की भांति देखा गया है। तो कहती मन गल जाता नत विश्व देख, हे हिमालय, हे चिरमहान हिमालय, आप जब ये देखते हैं कि विश्व झुका हुआ है तो आपका मन द्रवीभूत हो जाता है, गल जाता है। यानी संसार को अपने सामने झुका हुआ देखकर तुम्हारा मन दया से पिघल जाता है और तन सह लेता है कुलिश भार। कुलिश माने होता है वज्र के समान भार, ठीक है, वज्र के समान भी भार। हे हिमालय, तुम्हारा शरीर वज्र से भी कठिन कठिन वार सह लेता है, कितने मृदु कितने कठिन प्राण। हे हिमालय, आपके प्राण बहुत ही सुकोमल हैं और बहुत ही कठिन हैं, बहुत ही कठोर प्राण आपके हैं, बहुत ही सुकोमल प्राण आपके हैं। यानी आपका का शरीर कठोर भार को भी सहन करता है और तुम अंदर से कोमल हो और बाहर से कठोर हो, तुम्हें सब कुछ सहन करने की शक्ति है। अब यहां पर प्रश्न बन सकता है कि आकाश मंडल में कौन शीश उठाए हुए है, तो हिमालय, ठीक है। अपनी गोदी में क्या लिए हुए है हिमालय, दीन छार, ठीक है। विश्व को झुका हुआ अपने सम्मुख देखकर किसका मन करुणा से व्याप्त हो जाता या गलकर, ठीक है, या दया से आर्द्र हो जाता, तो हिमालय का। किसका शरीर वज्र से भी कठोर भार को सह लेता है, तो हिमालय का। कोमल और कठिन दोनों प्रकार के प्राण किसके हैं, हिमालय के। फिर कहती हैं टूटी है तेरी कब समाधि झंझा लौटे शत हार हार, बह चला दृगों से किंतु नीर, सुनकर जलते कण की पुकार, सुख से विरक्त दुख में समानु हे चिर महानु हे चिर महानु। टूटी है तेरी कब समाधि, हे हिमालय तुम्हारी समाधि कभी टूटी नहीं है।
झंझा माने होता है आंधी, तमाम आंधी और तूफान, शत माने सैकड़ों, शत माने सैकड़ों, सैकड़ों यानी हजारों, हजारों सैकड़ों आंधी तूफान तुमसे हार हार करके, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, हार हार करके यानी पराजित हो हो करके लौट गए हैं, परंतु तुम्हारी समाधि कभी नहीं टूटी है। बह चला दृगों से किंतु नीर, परंतु तुम्हारे दृगों से अर्थात तुम्हारे नेत्रों से नीर बह चला, अर्थात तुम्हारी आंखें नम हो गईं। सुनकर जलते कण की पुकार, जब कण जल रहा था तो उसकी करुणा करुण पुकार सुनकर के तुम तुम्हारी आंखों से, तुम्हारे नेत्रों से जल बह चला, अर्थात तुम रोने लगे, तुम द्रवीभूत हो गए। यानी तू एक कठोर तपस्वी की भांति है हिमालय, समाधि लगाए हुए बैठा है, तमाम आंधियां सैकड़ों झंझावात तुझको भंग न कर सके तेरी समाधि को। वे वह तो केवल टकराए, हार मानकर लौट गए, और एक ओर तो तुम में इतनी कठोरता है और दूसरी ओर जब तुम तीव्र धूप से तपे हुए किसी धूल के कण की पुकार सुनते हो, चीत्कार सुनते हो, तो दया के कारण तुम्हारे नेत्रों से जलधारा फूट पड़ती है। यानी सुख से विरक्त दुख में समान, तुम सुख से विरक्त हो परंतु दुख में समान रहते हो। यानी सुख, तुम स्वयं सुखी नहीं हो लेकिन दूसरों के दुख में हमेशा उसका साथ देते हो, दूसरों के दुख में हमेशा तुम उसके साथ रहते हो। यानी यानी तुम सुख की कामना नहीं करते लेकिन बल्कि सुख दुख में समान रहने वाले योगी हो। ठीक है, इसका मतलब यह हुआ कि गरीबों की पुकार सुनकर के प्रत्येक मनुष्य के हृदय में ठीक हिमालय की तरह करुणा और दया होनी चाहिए। ठीक है, तो यहां पर आपसे प्रश्न पूछेंगे किसके द्रगों से नीर बह चला, तो हिमालय के। कौन द्रवीभूत हो जाता है जलते हुए कण की पुकार सुनकर के, तो हिमालय हो जाता है। किससे तमाम आंधियां तूफान टकराकर हार गए, तो हिमालय से। मेरा जीवन का आज मूक, मेरे जीवन का आज मूक, तेरी छाया से हो मिलाप, तन तेरी साधकता छूले, मन ले करुणा की थाह नाप, उर में पावस दृग में विहान, हे चिर महान हे चिर महान, उर में पावस दृग में विहान, हे चिर महान हे चिर महान।
चलिए फिर देखते हैं, महादेवी वर्मा ये कामना करती हुई कहती हैं कि हे हिमालय तू बहुत महान है, मेरे जीवन का, कहती हैं कि हे गिरिराज, हे पर्वतराज हिमालय, मेरी तो यही इच्छा, मेरी तो यही कामना है कि मेरे जीवन की मौन भावना तुम्हारी विस्तृत छाया से मिल जाए। मेरे जीवन का, मेरी जीवन की भावना आज मूक, मूक माने शांत, एकदम मूक, जो बोलती न हो, यानी मेरे जीवन की मौन, मूक माने होता है मौन भावना, आज तेरी छाया से मेरे जीवन की मौन भावना का मिलाप हो जाए, यानी कि मिलन हो जाए। और तन माने मेरा शरीर तेरी साधकता छूले, अर्थात मेरा शरीर तेरे समान साधक हो जाए, मेरी, मेरा शरीर भी साधना की उस सीमा तक पहुंच जाए जहां तक तुम्हारी साधना पहुंची है, तो मेरा शरीर तुम्हारी साधकता को छू ले और मेरा मन तेरी करुणा की थाह माने गहराई को माप ले, अर्थात जितनी करुणा तुम्हारे अंदर है उतनी करुणा मेरे अंदर भी हो जाए। उर्मे पावस, उर माने होता है हृदय, ठीक है, उर्मे पावस हृदय में पावस, हृदय में पावस यानी कि तुम्हारे हृदय में वर्षा का निवास है। क्या है? वर्षा का निवास है। दृग में विहान और तुम्हारे नेत्रों में प्रातःकालीन विहान माने होता है सवेरा, ठीक है, सवेरा, और सवेरा मतलब होता है प्रातःकालीन सौंदर्य को विहान कहते हैं। प्रातःकालीन सौंदर्य या प्रातः भी विहान का मतलब होता है प्रातःकालीन सौंदर्य, और विहान का मतलब प्रातः काल भी होता है, ठीक है। तो कहते हैं तुम्हारे हृदय में पावस है, वर्षा है, और तुम्हारे दृगों में, तुम्हारे नेत्रों में विहान है, प्रातःकालीन सौंदर्य विद्यमान है। यानी महादेवी वर्मा का तात्पर्य यह है कि जिस प्रकार हिमालय सारे कष्टों को, संकटों को, आंधियों को, तूफानों को, वर्षा को, वज्रों को झेलता है, उसी प्रकार मैं भी संकटों में आ, संकटों के आने पर क्या करूं, अपने जीवन के आदर्शों से विचलित न होऊं, ठीक है। तो संदर्भ, प्रसंग और व्याख्या आनी नहीं है इस बार, लेकिन आपको याद सब करना। यहां पर भी रस, अगर हम बात करें रस की तो शांत रस है, छंद तो कोई है नहीं, मुक्तक छंद, मुक्त छंद लिखिएगा। और अलंकार यहां पर मानवीकरण भी हो गया है, मानवीकरण अलंकार है, और साथ में पुनरुक्ति प्रकाश है। भाषा साहित्यिक खड़ी बोली है, ठीक है, साहित्यिक खड़ी बोली इसकी भाषा है। समझ गए आप? चलिए, तो ये हिमालय था। अब यहां पर अगर आपसे बात की जाए कि महादेवी वर्मा अपने शरीर की छाया, अपने शरीर की मूक भावना से किससे मिलाप करना चाहती हैं, तो हिमालय की छाया से, ठीक है। और तन तेरी साधकता छूले। महादेवी वर्मा क्या इच्छा करती हैं? तो महादेवी वर्मा यह इच्छा करती हैं या कवयित्री यह इच्छा करती हैं कि मेरा शरीर हिमालय की साधकता को स्पर्श कर ले और हिमालय के मन की करुणा की गहराई को हमारी, हमारा मन भी माप ले। जिस प्रकार हिमालय के हृदय में वर्षा और आंखों में प्रातःकालीन सौंदर्य रहता है, उसी प्रकार हमारा भी जीवन हो जाए। जिस प्रकार समाधि, समाधि में लीन है यह हिमालय, फिर भी बहुत कुछ बोलता है, उसी प्रकार हमारा जीवन हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया सभी लोग जुड़े। अब देखो इसके प्रश्नोत्तर लिख के भी हम करा देंगे, ठीक है, लेकिन आप शेयर कर दीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। दिलीप कुमार विश्वकर्मा, अंकिता, प्रिया यादव, जितेंद्र जांगीर, अंकित तिवारी, चंद्रशेखर, दिलीप कुमार विश्वकर्मा। एमपी बोर्ड नहीं पढ़ाते हैं, यूपी बोर्ड ओनली पढ़ाते हैं भैया। एमपी बोर्ड का हमारे यहाँ सिलेबस भी अवेलेबल नहीं हो पाता है, तो कैसे पढ़ाएंगे। अंकित प्रजापति सर कॉल कौन सा चैप्टर होगा? कल इसके आगे वाला चैप्टर और जीवन परिचय करा देंगे, है ना। रौलिक सिंह, शिवम गुप्ता और अंकिता, अभिषेक शर्मा, चलिए खुश रहिए। अमित निषाद जी गुड इवनिंग, बहुत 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 शुक्रिया अमित, अमित निषाद। जुड़ते रहिए भैया और जोड़ते रहो लोगों को, ये आप लोगों का ही सहारा है ना। तो श्रीनिवास जी, और एक चीज़ हम आपको और बता दें भैया, जो है टेलीग्राम से आप जुड़िए और लोगों को भी जोड़िए। टेलीग्राम पे सारे के सारे अपडेट्स पहुंचते रहते हैं, तो टेलीग्राम मिस मत कीजिएगा, ज़रूर आप डाउनलोड कर लीजिएगा, यानी कि टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। Gyansindhu Coaching Classes चैनल है टेलीग्राम का, ठीक है।